जैस्री कृष्णा राधे राधे हम जीवन में मेहनत तो बहुत करते हैं और सफलता पाने के लिए दिन राध एक कर देते हैं लेकिन इसके बाबजूत प्रगती नहीं होती लोग लगता है जैसे हमारे तरक्की से जलते हैं कई बार तो हसते खेलते परिबार को नजर लग जाती है और धन की स्थिती मजबूत जब होती है तो खुसियां रहती है लेकिन किसकी नजर लग गई कि सब कुछ समाफ अब पुजा पाठ करने के बाद भी फायदा नहीं हो पा रहा है क्या या गुरू के कमजूर होने का कारण है आज हम आपके साथ इन तमाम रहस्यों पर से परदा हटाएंगे और विस्तार से जानेंगे नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं धर्मा सर्माग आज हम बात करेंगे हल्दी की हल्दी तो हर किसी के घर में होता है किचन की सान है हल्दी और बिना हल्दी का तो खाना भी नहीं बनता और ना है कोई सुब मंगल कारे हो सकते हैं क्योंकि हल्दी सगुन का प्रतीक माना जाता है और ऐसा सगुन जो नजर दोस से बुरी चीजों से आपकी रक्षा करता है तो हल्दी जहां खाने का स्वाद बढ़ाता है आपके स्वास्त के लिए भी बहुत लापकारी है इसकिन के लिए भी अच्छा होता है लेकिन आज हम आपको खास बाते बताएंगे जोतिस में आपकी कई परेसानियों को दूर करने का काम भी हल्दी करता है और हल्दी पीला वाला जो हल्दी है वो देव गुरू से समंद रखता है अब गुरू की कैसी भी परेसानी हो चाहे संतान समंदी हो धन समंदी मुस्किले हो पढ़ाई समंदी मुस्किले हो या फिर आपके करियर रोजगार समंदी मुस्किले हों महिलाओं के विवाह के समंदी कोई भी तकलीफ हों तो ये हल्दी बहुत काम का होता है जोतिस के अनुसार अगर आप रोज नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर नहाते हैं तो आपका विवाह जल्दी होता है बुरी नजर के सिकार आप नहीं होते और करियर में सफलता भी मिलती है और यदि आप सुबा नहाने के बाद स्री हरी के चर्नों में थोरा सा हल्दी लगा कर कंट पे या फिर कलाई पे कही भी एक जगा तिलक करके घर से निकलते हैं तो आपके कारे बनने लगते हैं कारे सिद्धी होती है और अगर घर में ज़्यादा वास्तू दोस हो तो ये हल्दी आपके घर के वास्तू दोसे को भी दूर कर देता है हल्दी वैसे अगर आप मान लेते हैं आपको किसी ने कहा है पीला पुखराच पहनने अब पीला पुखराच तो बहुत महंगा है अब ऐसे में आप पीली हल्दी की गांठ यानि साबूत हल्दी आप पीले धागे में गुरुवार की सुबर धारन करें तो ये भी पीला प्रियोग बताएंगे जो आपके कीचन का हल्दी है वहीं पर इस प्रियोग को करें आपका भागे भी बढ़ेगा और बरकत भी होती चले जाएगी तो छोटा सा प्रियोग को करने के लिए आप ये कभी भी कर सकते हैं और किसी भी दिन कर सकते हैं अगर गुरुवार के दिन करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा नकात्मक उर्जा को नस्ट करने के लिए हल्दी से ज़्यादा अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता और ये हल्दी आपके जीवन के हर परिसानी को दूर करता है लेकिन उसके पहले एक बात जानने भूल कर भी हल्दी और नमक एक साथ मत रखिएगा वरना जीवन में कनफ्यूजन की समस्या परिसान करेगी सही समय पर सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे आप इसलिए हल्दी और नमक एक जगह मत रखिए अलग अलग रखिए अब यहाँ पर हल्दी रखा है थोरी दूरी पर नमक रखिए तो इस तरह से रखे और इसके साथ ही आज हम बात करेंगे कि हल्दी के डब्बे में ऐसा क्या रखे है कि मा लक्षमी आपके घर में ही रहे और साथ ही जीवन में बरकत होती रहे वैसे तो हल्दी आपके कीचन की ही हल्दी की बात करेंगे लेकिन एक बात हमेशा याद रखेगा जो गुरुवार का दिन होता है ना तो इस दिन एक बात हमेशा याद रखे अगर आपका गुरु मजबूत हो या कमजोर हो लेकिन एक बात हमेशा याद रखेंगे जो खासकर महिलाएं है गुरुवार के दिन अपना सिर नहीं धोएंगी नहीं तो आपका गुरु कमजोर हो जाएगा और दामपत्य जीवन में बहुत परिसानी आएगी इसलिए यहाँ पर पती और संतान की उन्नती भी माना जाता है रुख जाता है इसलिए महिलाओं को खास गुरुवार के दिन चाहे कुछ भी हो जाए बाल ना धोएं तो आज हम बात कर रहे हैं अपने कीचन के हल्दी के डब्बे में आप क्या डालें देखे वास्तू की दृष्टी से हल्दी बहुत महत्पूर्ड है अगर घर की नकात्मक उर्जाओं से आप बचना चाते हैं तो अप घर के बान्डरी वाल पर अगर हल्दी से रेखा बना दी चाये तो घर में नकात्मक उर्जाओं प्रवेस ही नहीं कर पाता और हर कोई स्वस्त रहता है अम माले तें आप फ्लेट में रहतें आप Leanderie वाल में नहीं दे सकते हल्दी से रेखा खीच सकते तब क्या करेंगे तब अपने मुख्य दरवाजे पर घर के मुख्य दरवाजे आपका main door यहां पर हल्दी से स्वस्तित बना दीजे बाहर की तरब से इससे आपके घर में नकात मक सक्तियां प्रवेस नहीं कर पाती अगर बिभा होने में बहुत परिसानी आ रहा हो या बैवाहिक जीवन में लग रहा हो जैसे अब सब खत्म होने वाला है तब नियमित रूप से भगवान सुरी को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर अरपित करें अगर आप चाहते हैं मालक्ष्मी की किरपा बनी रहे तब रभी बार का दिन छोड़ कर बाकी के दिन आप जो सुरी भगवान के निमित जल अरपित करेंगे वो तुलसी के पेड़ में ही डालिएगा हल्दी वाला जल इससे आपकी तुलसी भी हरी भरी रहेगी और भगवान सुरी की किरपा से आपका गुरू भी मजबूत हो जाएगा कई बार क्या होता है मा लक्ष्मी को परसंद करने के लिए आप बहुत प्रयास करते हैं लेकिन मा है कि लगता है जैसे रूट गई है क्या करेंगे तब ऐसे में आप एक प्रयोग करें लगातार कुछ दिनों तक करें आपको लाब होगा अगर आपके आसपास आम का पत्ता है गाच है तो एक पत्ता ले आईए अब एक बरतन में पानी ले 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 उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और इस आम के पत्ते के सहारे आप प गंद एक तो नकारतमक उर्जा को भगा देता है और दूसरा घर में खुसियां आती हैं धन बढ़ता है तो यह चोटा सा प्रयोग है लेकिन इसके फाइदे आपको बहुत जल्दी मिलेंगे तो हल्दी में ऐसा माना जाता है दैबी गुन होते हैं दैबी गुन यानी यह ब अमाम परिसानियों से बाधाओं से बचाया जा सके तो हल्दी आपके जीवन में आपको सफलता दिलाने वाला सबसे मुख्य वस्तू है अगर पेट समंदी समस्या हो खासकर जैसे आपका गुरू गडबड है पेट की बहुत परिसानी है तब आप नियमीत रूप से पास के किसी मंदिर में हल्दी का दान करें तो लाब होता है अब हम बात करते हैं आपके किचन की देखिए हमने टॉपिक रखा है कि अपने घर के किचन में हल्दी के डबबे में क्या डालें तो आपके जो घर में किचन में हल्दी का डबबा है उसमें एक तो आप सबसे पहली बा आप हल्दी के डब्बे में 5-6 साबुत लाल मिर्च रख दीजिए याद रखिए 5-6 साबुत लाल मिर्च ऐसा करने से आपके घर में अगर किसी ने कुछ किया है तोना तोटका या भी किसी भी तरह का कोई चीज तो वो एक तो आएगा नहीं आपके उपर असर ही नहीं करेग आप हल्दी से अराम से खाना बनाएए और छोटा-छोटा साबुत मिर्च लाल सुखा हुआ देखकर उसमें डाल दीजेगा यह मिर्च अगर आप चाहें तो बाद में यूच कर सकते हैं खाने में कोई दिकत नहीं है लेकिन उसमें डाल कर रखे आप और आपके घर वाले स प्रिशन का भी तस्वीर है तो एक छोटा सा प्रियोग कीजिए आपकी मन चाही मुराद पूरी होगी क्या करेंगे एक कागज लेने किसी भी क्रार का कागज उससे फरक नहीं पड़ता उसमें एक चुटकी हल्दी या पांच चुटकी हल्दी डाले पुडिया बना ले चाही मनुकामना पूर्ण होती है चाहे वो मनुकामना आपकी नौकरी का हो आपके बिवा का हो संतान का हो अपने मकान दुकान का हो कोई भी मनुकामना हो अतिसिग्र पूरी होती है हल्दी के प्रियोग से घर में संपन्नता आती है और हल्दी के माला से अगर आप मंत्र ज आया और ये भी कहा कि कैसे आप अपने गुरू को बेहतर करें ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट ग्रैंड्धरमासमाग.com गूगल सचकर के आ सकते हैं पैपसाइट का लिंक आपको डिस्के सुने मिल जाएगा हम फिलाल भी डालेंगे जानकारी अच्छी लगे तब वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे अपनों से सेयर कीजे धन्या